नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है Uttarakhand प्राइम में। आपके साथ हूं मैं दीपा बाफिला। बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त की बड़ी खबर के साथ करते हैं। राजधानी देहरादून से बड़ी खबर है, चुनाव खत्म होते ही भाजपा में बगावत शुरू हो गई है। विधायक संजय गुप्ता के आरोपों पर मांगी गई है रिपोर्ट। हाईकमान ने प्रदेश महामंत्री संगठन अजय कुमार से रिपोर्ट मांगी है। संजय गुप्ता ने मदन कौशिक पर आरोप लगाया था, चुनावों में साजिश करवाने का आरोप लगाया गया था। लक्सर से भाजपा के विधायक हैं संजय गुप्ता। सीएम पुष्कर सिंह धामी के बेहद करीबी माने जाते हैं संजय गुप्ता। और चंपावत से कैलाश गहतोड़ी और काशीपुर से हरभजन चीमा ने भी बगावत का आरोप लगाया। ये लगातार आप देख रहे हैं, चुनाव खत्म होते ही अब जो अंदरूनी बगावत है, जो नाराजगी है आप कह सकते हैं, जो अंतरकलह है, वो धीरे धीरे निकल करके बाहर आ रही है। दस मार्च को रिजल्ट, लेकिन उससे पहले Uttarakhand भाजपा में घमासान। और अब आपको वो वायरल वीडियो दिखाते हैं जिसमें लक्सर से भाजपा विधायक संजय गुप्ता ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक के खिलाफ चौंकाने वाली टिप्पणी की थी। दरअसल भाजपा विधायक और मौजूदा भाजपा प्रत्याशी संजय गुप्ता का एक वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हो रहा है, जिसमें संजय गुप्ता भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक के खिलाफ जमकर आग उगलते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि ABP Ganga वीडियो की पुष्टि नहीं करता, लेकिन वीडियो में संजय ने प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक पर बेहद गंभीर आरोप लगाए हैं।
मैं अपने पार्टी का वफादार सिपाही हूँ, जमीन से जुड़ा हुआ हूँ। मैं फख्र करता हूँ अपनी पार्टी पर, संगठन पर, अपने नेतृत्व पर कि उन्होंने लक्सर सीट पर मुझे फिर से भरोसा जताया। मैं हाथ जोड़कर नमन करता हूँ अपने नेतृत्व को। लेकिन जो Uttarakhand में पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष है मदन कौशिक, वो उन्होंने कई सीटों पर प्रत्याशियों को हराने का काम किया है और उनके जो नामित सभासद उनके द्वारा और उनके जो जो नज़दीकी कार्यकर्ता थे उन्होंने बसपा प्रत्याशी के पक्ष में काम किया है, मुझे हराने का काम किया है। मैं अपने नेतृत्व से हाथ जोड़कर क्षमा मांगते हुए निवेदन करना चाहता हूं, ऐसे प्रदेश अध्यक्ष को इस, इस ऐसी राष्ट्रवादी पार्टी में रहने का कोई अधिकार नहीं है। उसे इस पार्टी से, वो गद्दार आदमी है, उसे पार्टी से निकाला जाना चाहिए, तब हमारे जैसे कार्यकर्ता सुरक्षित रह सकेंगे इस पार्टी में। मैं हाथ जोड़कर, शीश झुकाकर अपने नेतृत्व से मांग करता हूं कि उसे तत्काल पार्टी से निकाला जाए। बहुत धन्यवाद।
तो लक्सर से भाजपा के विधायक है संजय गुप्ता, उनको आपने सुन लिया। इसी पर और अधिक जानकारियों के साथ देहरादून से हमारे Uttarakhand ब्यूरो चीफ अजीत राठी जुड़ रहे हैं, सीधे उन्हीं के पास आपको लिए चलते हैं। अजीत जी, आप देखिए लगातार ये घमासान मचा हुआ है। चुनाव के दरमियान भी हमने देखा विपक्ष इस मुद्दे को उठाता रहा कि सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है भाजपा के भीतर, लेकिन जैसे ही चुनाव खत्म हुए वैसे ही भीतरघात, अंतरकलह की तमाम खबरें सामने आने लगी है। संजय गुप्ता जो कह रहे हैं उसमें कितनी सच्चाई है, कितनी सत्यता है, क्या जानकारी मिल पा रही है वीडियो को लेकर?
देखिए दीपा, वीडियो की जानकारी तो ये है, चूंकि हम इस बात की पुष्टि तो नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस इस वीडियो को जारी हुए तीसरा दिन है। मतदान के ठीक दिन रात में इन्होंने ये वीडियो जारी किया और ये ये वीडियो असली है नकली है ये तो एक किसी जांच के बाद ही, किसी एक साइंटिफिक जांच के बाद ही पता चल सकता है। लेकिन संजय गुप्ता ने अभी तक इस वीडियो का खंडन नहीं किया कि ये मेरा वीडियो नहीं है। तो अगर कोई व्यक्ति अपने वीडियो का खंडन नहीं करता है तो ये मान लिया जाना चाहिए कि भाई ये वीडियो उन्हीं का होगा, एक बात। दूसरी बात यह है कि मतदान के तत्काल बाद भारतीय जनता पार्टी के, के भीतर कई प्रत्याशियों का ये एक आरोप लगातार आया और लोगों ने खुलकर अपनी बात कही।
जी
हरभजन सिंह चीमा काशीपुर से, कैलाश गहतोड़ी चंपावत से और संजय गुप्ता ने तो अपना वीडियो ही वायरल खुद ही कर दिया, जिसको हम जिसकी हम मतलब अभी हम कह भी रहे हैं कि हम उसकी पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन वीडियो है। तो इन सब चीज़ों के बीच में एक चीज़ ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है कि पार्टी में लगातार इस बात की एक जो एक बात कही जाती है सक्षम प्लेटफार्म से कि अगर किसी को कोई अपनी बात कहनी है तो पार्टी के प्लेटफार्म पर कहेगा। संजय गुप्ता ने, हरभजन सिंह चीमा ने, कैलाश गहतोड़ी ने सार्वजनिक तौर पर अपनी बातें कही हैं, मीडिया के सामने अपनी बातें कही हैं। संजय गुप्ता ने अपना वीडियो वायरल कराया। तो ये जो पार्टी की जो वो नीति है कि आपको बाहर नहीं जाना है, आप अंदर के प्लेटफॉर्म पर सक्षम अधिकारी के सामने अपनी बात रखेंगे, वो नहीं हुआ।
जी
एक दूसरा, संजय गुप्ता मुख्यमंत्री के बेहद करीबी लोगों में से हैं। संजय गुप्ता और यतीश्वरानंद दोनों बेहद करीबी मित्र हैं और एक मंत्रिमंडल में हैं और एक विधायक है। अभी यतीश्वरानंद का तो कुछ नहीं आया, लेकिन उनके बारे में भी लगातार चर्चा हो रही है कि वो भी अपनी बात रख सकते हैं। मदन कौशिक उसी जिले से आते हैं, शहर की सीट से चुनाव लड़ रहे थे। संजय गुप्ता लक्सर से चुनाव लड़ रहे थे, दोनों एक ही जिले की सीट है। संजय गुप्ता ने जो आरोप लगाए हैं नैतिक तौर पर तो वो ये है कि पार्टी के भीतर उन्होंने अपनी बात नहीं रखी, बाहर अपनी बात रखी और जिस ढंग से वो वीडियो वायरल हो रहा है उससे लगता है अगर वो ओरिजिनल वीडियो है तो वो बहुत ही पार्टी की नीतियों के खिलाफ है। दूसरा, अभी तक किसी भी नेता ने इस बात को जस्टिफाई करने के लिए कि ये गलत है या सही है, ये प्रकरण जो चल रहा है इसको रोका जाना चाहिए, ऐसी कोई पहल भारतीय जनता पार्टी के भीतर दो दिन हो गए देखने को नहीं मिल रही है।
हम्म
एक नई सूचना ये थी, जो जैसा अभी हमने अपने दर्शकों को बताया था कि आ, सेंट्रल हाई कमान ने एक रिपोर्ट यहाँ से मांगी है, जो महामंत्री संगठन है, उन्होंने अखबार की कतरनें, जहां वे अखबारों में खबर छपी है, जिन चैनल्स पर वो संजय गुप्ता की बाइट चली है, वो सारी की सारी हाईकमान को भेज दी है।
हम्म
देखिए, शिकायत करना अलग चीज़ होती है और वीडियो में अपने प्रदेश अध्यक्ष को गद्दार कह देना और इसको निकाला जाना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें हैं।
लेकिन अजीत जी अजीत जी अजीत जी एक तरफ कैलाश गहतोड़ी आप सवाल खड़े करते हैं, हरभजन सिंह चीमा भी ये कहते हैं कि भीतरघात हुआ है, इसकी आशंका वो जाहिर करते हैं, संजय गुप्ता खुद ये वीडियो वायरल कर देते हैं, यतीश्वरानंद को लेकर भी जानकारी आप दे रहे हैं कि वो भी हो सकता है कि शिकायत कर लें। अब देखिए, धुआं वहीं से उठता है जहां पर आग होगी, कुछ तो आधार रहा होगा, सब मिलाकर के इस तरीके से बम फोड़ रहे हैं मदन कौशिक के ऊपर, कोई तो आधार इस बातों का रहा होगा या फिर आरोपों का रहा ही होगा। आ, क्या जानकारी मिल पा रही है मदन कौशिक की तरफ से? कोई सफाई दी जाएगी, कोई बयान जल्दी सामने आ सकता है इस पूरे प्रकरण को लेकर?
नहीं दीपा, देखिए, जो कैलाश गहतोड़ी और हरभजन सिंह चीमा है, उन्होंने मदन कौशिक पर किसी तरह का कोई आरोप नहीं लगाया। उन्होंने अपने जो लोकल के वहाँ के भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं उन पर आरोप लगाए हैं और संजय गुप्ता ने मदन कौशिक पर आरोप लगाया।
हम्म
मदन कौशिक ने इस बात में, इस मामले में कोई भी बात कहने से मना कर दिया। मेरी उनसे दूरभाष पर बात हुई थी अभी थोड़ी देर पहले, तो उन्होंने कहा चूंकि आरोप मेरे ऊपर लग रहे हैं तो अच्छा है कि हाईकमान ही इन सब चीज़ों को डिसाइड करे कि क्या सही है क्या गलत है, लेकिन ऐसे खुलेआम आरोप लगाया जाना क्या ठीक है, पार्टी को सबसे पहले यह सोचना पड़ेगा।
हम्म
और दूसरी तरफ दीपा, आप देखेंगे कि कांग्रेस में चुनाव संपन्न हो गए और कांग्रेस में इस तरह की कोई शिकायतें नहीं मिली जहां ज्यादा शिकायतें मिलनी चाहिए थी। हम कांग्रेस को ये मानकर चलते हैं कि इनफाइटिंग वहां ज्यादा है, परसेप्शन भी यही रहता है कांग्रेस में इनफाइटिंग ज्यादा है, लेकिन चुनाव के बाद, मतदान के बाद भारतीय जनता पार्टी में जो छीछा लेदर संगठन की हो रही है, समन्वय का पूरी तरह से अभाव देखा जा रहा है, तो वो एक बहुत महत्वपूर्ण बात है।
जी
ये कौन सी बीमारी के लक्षण हैं कि जो लगातार भीतरघातियों के भीतरघात होने का, अपने बड़े नेताओं पर, अपने प्रदेश अध्यक्ष पर आरोप लगाने का जो सिलसिला भारतीय जनता पार्टी के भीतर चला है, तो ये कौन सी बीमारी के लक्षण हैं, ये थोड़ा सा समझने और बूझने की जरूरत पड़ेगी। जी।
ठीक है अजीत जी, बहुत शुक्रिया आपका पूरी जानकारी के लिए। अब कई तरह के सवाल भी खड़े हो रहे हैं। कैलाश गहतोड़ी और हरभजन सिंह चीमा ने यह कहा कि भीतरघात हुआ और संजय गुप्ता ने साफ तौर से मदन कौशिक का नाम लिया है। इसके अलावा भी अभी और भी जो तमाम दिग्गज हैं या फिर एक दो और बड़े नाम हैं जो सामने आकर के नाराजगी या फिर कुछ ऐसी बातें कह सकते हैं जिसको लेकर और भी तूफान आ सकता है Uttarakhand भाजपा के भीतर। ये जानकारी अहम अजीत जी हमको दे रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका पूरी जानकारी के लिए। आगे बढ़ जाते हैं, काशीपुर से खबर है। काशीपुर के भाजपा विधायक हरभजन सिंह चीमा ने चुनाव में पार्टी में भीतरघात की आशंका जताते हुए पार्टी को नुकसान होने की बात कही है। उन्होंने पार्टी में भीतरघात करने वाले नेताओं के खिलाफ कार्रवाई की मांग भी की है। बेहद सीनियर नेता नेता है भाजपा के हरभजन सिंह चीमा, वो इस तरह की बातें करते हैं, इसके पीछे कई मायने हो सकते हैं।
हमारा विरोध नहीं है कुछ भी। कुछ इस बार कुछ पार्टी के गद्दारों ने पार्टी का विरोध किया है। उन्होंने अपना पार्टी के प्रति जो उनका धर्म था वो नहीं निभाया, जिसके प्रति जिसकी वजह से पार्टी को नुकसान पहुंचा है, पार्टी के नाम को नुकसान पहुंचा है। और इससे मैं ये समझता हूँ कि पार्टी को उनके नामों का उनका सब पता है, इसलिए पार्टी जो भी उचित निर्णय उनके प्रति लेगी वो पार्टी के ऊपर है।
मांग कर।
अब चलिए आगे बढ़ते हैं, बात कांग्रेस की कर लेते हैं। विधानसभा चुनाव के नतीजे आने से पहले ही हरीश रावत का बयान सामने आ गया है। पूर्व सी एम हरीश रावत का बड़ा बयान आपको बता दें कि मेरे हाथ में बागडोर रही तो शुरू होगी घसियारी सम्मान पेंशन योजना, ये उन्होंने कहा है। पांच सौ रुपए घसियारी सम्मान पेंशन योजना शुरू होगी। हरीश रावत ने रिजल्ट आने से पहले ही ये बड़ी बात कही है। पूर्व सी एम हरीश रावत इस बार लालकुआं से मैदान में लगातार डटे रहे। कांग्रेस दावा कर रही है कि वो इस बार सूबे में सत्ता वापसी कर रही है और इस बीच हरीश रावत ने एक बार फिर से अपने मन की बात सामने रख दी है। हरीश रावत कह रहे हैं कि अगर उन्हें सत्ता की बागडोर संभालने का मौका मिला तो महिलाओं के लिए वो काम करेंगे। मतलब ये साफ है कि हरीश रावत ने एक इशारे इशारे में ये कह दिया है कि अगर कांग्रेस सत्ता में आती है तो सी एम की कुर्सी उन्हें ही सौंपी जाए।
आज एक बहुत कठिन चुनाव अभियान के बाद सुबह जब नींद खुली तो मुझे अपनी माँ बहुत याद आई। जब मैं मुख्यमंत्री था उस समय मैंने अपनी माँ को स्मरण कर जब भी मैं उसके दर्शन करता था तो मुझे लगता था वो मुझसे कुछ कह रही है कि गरीबों के लिए कुछ करो। अब मैं नहीं जानता आज आगे नियति ने मेरे लिए क्या रास्ता निर्धारित किया है, मगर माँ घास लेकर के आने वाली और लकड़ी लेकर के आने वाली आज भी मेरी बहुत सारी बहनें हैं। मैं तुझे घसियारी सम्मान पेंशन समर्पित करता हूँ। सत्ता में आएंगे, मेरे हाथ में बागडोर रही माँ तो घसियारी सम्मान पेंशन मैं प्रारंभ करूँगा।
कांग्रेस के कद्दावर नेता पूर्व सी एम हरीश रावत का बयान आपने सुन लिया, मगर अब आप सी एम पुष्कर सिंह धामी का बयान सुनिए जो हरीश रावत पर प्रहार करते हुए नजर आ रहे हैं।
हरीश रावत जी अभी मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। उनकी सरकार कहीं नहीं आ रही है। सरकार पुनः भारतीय जनता पार्टी की आ रही है और प्रचंड बहुमत की आ रही है। हरीश रावत जी अभी मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे हैं। उनकी सरकार कहीं नहीं आ रही है। सरकार पुनः भारतीय जनता पार्टी की आ रही है और प्रचंड बहुमत की आ रही है।
Uttarakhand में चुनाव खत्म होने के बाद हर किसी को इंतजार है तो बस दस मार्च का, क्योंकि नतीजों के साथ ही इस दिन हर सियासी दल के दावे सामने आ जाएंगे। लेकिन इस खाली वक्त में कांग्रेस प्रत्याशी और पूर्व सी एम हरीश रावत मंदिर में दर्शन, पूजन और प्रार्थना लगातार कर रहे हैं और ऐसे ही वक्त बिता रहे हैं। हरीश रावत मंगलवार को हल्द्वानी के सूर्या देवी मंदिर में दर्शन करने के लिए चोरगलिया पहुंचे, वहीं की तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। और इस दौरान मीडिया के पूछे गए सवाल पर हरीश रावत ने कहा कि मंदिर लालकुआं के लोगों का सबसे बड़ा आस्था का प्रतीक है और वो यहीं से प्रत्याशी हैं। लोगों ने उन्हें आशीर्वाद दिया है और इसीलिए वो भी माता के दर्शन करने, माता का आशीर्वाद लेने के लिए यहां पर पहुंचे हुए हैं।
दर्शन करने आया यहाँ, उनसे मानव कल्याण की, अपने कल्याण की कामना की और माँ सबके ऊपर कृपालु हूँ इसकी प्रार्थना की। लालकुआं क्षेत्र के लोगों की अटूट आस्था है और माँ सबका कल्याण करती है, इस क्षेत्र का कल्याण करती है, इस क्षेत्र की अधिष्ठात्री के तरीके से स्थापित है।
जहां एक तरफ पूर्व सीएम हरीश रावत जीत के तमाम दावे कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मौजूदा सीएम पुष्कर सिंह धामी के दावों में भी दम दिखाई दे रहा है। पुष्कर सिंह धामी इस बार भाजपा के साठ पार के नारे के साकार होने की बात कह रहे हैं। उनसे खास बातचीत की हमारे संवाददाता विनोद कुमार ने, सुनिए।
हमारे साथ हैं Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। सर, Uttarakhand में मतदान हो चुका है, अभी किस तरीके से आप देख रहे हैं इस बढ़ते मतदान के जो आंकड़े हैं?
नहीं, सीधे सीधे जनता ने हमारे कामों को अप्रिशिएट किया है और इतने बढ़ चढ़ के मतदान में भाग लिया है। हमने भी मतदान की अपील करी थी कि सभी से कि सभी मतदान में भाग लें। शांतिपूर्ण मतदान हुआ है, अच्छा मतदान हुआ है। मैं सभी को बधाई देता हूँ, सभी राजनीतिक दल के कार्यकर्ताओं को, चुनाव आयोग को, सुरक्षा बलों में ड्यूटी में लगे हुए, चुनाव संपन्न करवाने में जिन जिन ने भी अपना अहम रोल अदा किया है, उन सभी को मैं बधाई देता हूँ कि दो हज़ार बाईस के जो चुन लोग आम चुनाव हैं विधानसभा के लिए, वो संपन्न हो गए हैं और शांतिपूर्ण संपन्न हुए हैं। एक ही दिन में सारा मतदान हुआ है, एक ही दिन में सारी प्रक्रिया हुई है और बिना विघ्न बाधा के, बिना किसी हिंसा के, बिना किसी झड़प के। सम
सर, वो जो भाजपा संगठन की ओर से साठ प्लस का नारा था वो कहीं आसपास है या उसकी स्थिति कैसे बनेगी जो आज मतदान हुआ है?
नहीं नहीं, अभी दस मार्च को जब रिजल्ट निकलेगा तो आपको दिखाई देगा। अब की बार साठ पार होगा।
जीत को लेकर कितने आश्वस्त हैं सर?
नहीं, पूरे आश्वस्त हैं, कहीं कोई संशय नहीं है। हंड्रेड परसेंट नहीं, दो सौ परसेंट।
प्रचंड बहुमत की सरकार एक बार फिर बन, बनने वाली है, मिथक टूट रहा है।
हाँ, मिथक टूट रहा है, प्रचंड बहुमत की सरकार बन रही है।
आगे बढ़ते हैं, खटीमा की बात करते हैं। खटीमा में चुनावी रंजिश में चली गोलीबारी की घटना के बाद किसान नेता राकेश टिकैत खटीमा पहुंच गए और इस दौरान राकेश टिकैत ने पीड़ित परिवार से मुलाकात करके मामले में कार्रवाई की मांग की। उधर इस पूरे मामले में चौकी प्रभारी पर कार्रवाई हुई है। डी आई जी ने लापरवाही को लेकर मझोला चौकी प्रभारी को सस्पेंड कर दिया है।
रिपोर्ट दर्ज होगी और हमने कहा कि लोगों ने बना रखी जी जी, तो उस पर कार्रवाई करा, रिपोर्ट दर्ज होगी। और हमने कहा कि जिन लोगों के भी चोट लग रही उनके घर पर मारपीट करी और मारपीट भी नहीं हुई, उसमें भी कुछ नहीं आता, तो फायरिंग हुई है, मारा गया है, तीन सौ सात लगती है। वे धाराएं बना कर उनके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करो, उनकी गिरफ्तारी करो। कौन कौन।
खटीमा में चुनावी रंजिश में कुछ युवकों ने एक युवक को गोली मार दी। दबंगों का हाथों में तमंचा लिए धमकाने का वीडियो सोशल मीडिया पर छाया रहा। गोलीकांड में घायल हुए युवक हरप्रीत सिंह के परिजनों ने घटना के बाद पुलिस चौकी का घेराव किया, जिससे यूपी बॉर्डर पर जाम की स्थिति बन गई। सूचना के बाद मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने लोगों को समझा बुझाकर जाम खुलवाया।
और ये पुलिस है, देखो ये
ये तस्वीरें आपको दो हम दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर देखिए, चुनावी रंजिश में किस तरीके से गोली वहां पर मारी गई, काफी देर तक वहां पर हंगामा हुआ। ये चुनावी रंजिश का ही पूरा मामला बताया जा रहा है। तमंचा लेकर के युवक भी दिखाई दे रहे हैं। दूसरी तस्वीर जाम की है, जहां पर अधिकारी पहुंचे, जाम खुलवाया गया।
यहाँ पर चौकी के आसपास के एरिया में और दो पक्षों के बीच में लड़ाई हुई थी, तो उसी के संबंध में यहाँ पर लोगों ने जाम लगाया था। पीड़ित पक्ष की तरफ से तहरीर आ गई है, उसमें मुकदमा दर्ज किया जा रहा है और जो भी साक्ष्य मिलेंगे उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी।